कहते हैं कि किसी भी चीज़ को अगर दिल से चाहो तो एक न एक दिन मिलता ज़रूर है। बस वो चाहत जायज़ होनी चाहिए और उसे पाने के लिए थोड़ी सी सब्र भी होनी चाहिए। लेकिन इंसान अपनी चाहतों को पूरी करने के लिए जल्दबाजी में गलत फैसला ले लेता है और उसके मात्र एक गलत फैसले की वजह से न जाने कई लोगों की ज़िंदगी हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती है। आज के कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है, जिसकी वजह से एक लड़की हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चली जाती है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूँ, दरअसल ये घटना है झारखंड प्रदेश की। झारखंड का एक ज़िला पड़ता है कोडरमा और इसी कोडरमा का एक थाना पड़ता है डोमचांच। डोमचांच थाने के अंतर्गत एक इलाका आता है दाब रोड और इसी दाब रोड इलाके का रहने वाला सुनील कुमार शाह। सुनील की पत्नी का नाम संतोषी देवी। सुनील के टोटल तीन बच्चे हैं, जिसमें बड़ी बेटी सोनाली उर्फ सोनी। सोनाली जिसकी उम्र है लगभग 24 साल, जो बारहवीं तक की पढ़ाई कर चुकी है और एक प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाती भी है। सुनील जो कि एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता है, इतना पैसा ज़रूर कमा लेता है कि अपने परिवार की बेहतर तरीके से भरण पोषण करता है। बात कर रहा हूँ मैं 21 मार्च 2023 के सुबह के 11 बजे के आसपास। सोनाली अपनी माँ से ये कह करके घर से निकलती है कि मैं थोड़ी देर बाद वापस आ जाऊंगी, लेकिन सोनाली जब एक बार घर से बाहर निकलती है, उसके बाद से दोबारा कभी घर ही वापस नहीं आती है। देखते ही देखते पूरे दिन का समय गुजर जाता है। सोनाली के पिता सुनील जब उसके नंबर पे फ़ोन करते हैं तो सोनाली का नंबर स्विच ऑफ बताता है। सोनाली का नंबर जब बार बार स्विच ऑफ बताने लगता है, इस वजह से सुनील काफ़ी घबरा जाता है। सुनील सोचने पे मजबूर हो जाता है कि उसकी बच्ची को जब भी घर आने में थोड़ा भी वक्त लगता था, अक्सर सोनाली फ़ोन कर मुझे या मेरी पत्नी को ज़रूर बता देती थी। इस बार सोनाली ना तो उसने फ़ोन किया और ना ही उसका मोबाइल ऑन है। सुनील के मन में तरह तरह का ख्याल आने लगता है। इसीलिए सुनील उसके जितने भी जानने वाले होते हैं, जितने भी रिश्तेदार होते हैं, जितने भी सोनाली को जानने वाले होते हैं, सबके नंबरों पे फ़ोन करता है और सोनाली के बारे में पूछताछ करता है। लेकिन इसके बावजूद भी सोनाली का कहीं कुछ पता नहीं चलता है। देखते ही देखते पूरी रात गुजर जाती है। अगले सुबह तक भी सोनाली जब घर वापस नहीं आती है, अगले दिन 22 मार्च 2023 को सुबह सुबह ही सुनील नज़दीकी थाने में जाता है और अपनी बेटी का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा देता है। पुलिस जब सोनाली के बारे में सुनील से पूछताछ करती है तो सुनील अपनी बेटी के बारे में पूरी कहानी पुलिस वालों को बता देता है कि उसकी बेटी घर से कब निकली थी और अपने माँ को क्या बता करके निकली थी।
सुनील जब अपनी पूरी कहानी पुलिस वालों से बताता है तो पुलिस सुनील से पूछताछ करती है कि क्या तुम्हें किसी पे शक है कि तुम्हारी बेटी को कौन अगवा कर सकता है। पुलिस जब इस तरह की सवाल सुनील से करती है तो सुनील भी एक लड़के का नाम बता देता है। सुनील कहता है कि साहब एक लड़का है जिसका नाम दीपक कुमार है, जो महताडीह इलाके का रहने वाला है। दीपक जिसकी उम्र है लगभग 27 साल के आसपास। सुनील कहता है कि साहब दीपक पिछले कई महीनों से मेरी बेटी के नंबर पे फ़ोन कर उसे परेशान करता था। पुलिस सुनील के ही तहरीर पर दीपक के नामजद मुकदमा दर्ज करती है। पुलिस गुमशुदगी का रिपोर्ट तो दर्ज कर लेती है, लेकिन पुलिस सोनाली की तलाश नहीं करती है, उस फाइल को ठंडे बस्ते में डाल देती है। इधर सुनील अपनी बेटी की हर जगहों पर तलाश तो करता है, लेकिन देखते ही देखते लगभग छः दिन का और समय गुजर जाता है। इसके बावजूद भी सोनाली का कहीं कुछ पता नहीं चलता। जब छः दिन का समय गुजर जाता है, सोनाली का कहीं कुछ पता नहीं चलता। ये खबर रोज़ाना प्रिंट मीडिया में प्रसारित होना शुरू हो जाता है। बार बार जब ये खबर प्रिंट मीडिया में छपना शुरू होता है, लोगों को जब मालूम चलता है, लोगों का गुस्सा पुलिस प्रशासन के ऊपर टूट पड़ता है। 26 मार्च 2023 को आखिरकार लोग धरना प्रदर्शन पर बैठ जाते हैं और कहीं ना कहीं पुलिस के ऊपर दबाव देने लगते हैं। लोग जब धरना प्रदर्शन पर बैठते हैं, आखिरकार ये खबर कोडरमा के एसपी के कानों तक पहुंचती है। जैसे ही ये खबर कोडरमा के एसपी के कानों तक पहुंचती है, तब जाकर पुलिस की कहीं ना कहीं नींद खुलती है। कोडरमा के एसपी पुलिस के ऊपर दबाव देते हुए कहते हैं कि मुझे 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट चाहिए। जैसे ही पुलिस के ऊपर दबाव होता है, पुलिस अब सोनाली की तलाश करते हुए सबसे पहले दीपक के घर पे जाती है और दीपक को अपने कस्टडी में लेकर थाने पहुंच जाती है और फिर दीपक से सोनाली के बारे में पूछताछ करती है। लेकिन दीपक जब थाने में पहुंचता है, अपने सामने पुलिस वालों को देखता है। पुलिस वालों को देखकर दीपक डर के मारे थर-थर कांपने लगता है। पुलिस जब दीपक से सोनाली के बारे में पूछताछ करती है तो दीपक इधर-उधर की बात करने लगता है। पुलिस जब एक पर एक कई सारे सवाल दीपक से पूछताछ करती है, दीपक जवाब तो देता है, लेकिन दीपक के जवाब पे पुलिस को कहीं ना कहीं उसके ऊपर गहरा शक चला जाता है। इसीलिए पुलिस अब दीपक के साथ सख्ती से पेश आती है। पुलिस जैसे ही दीपक के ऊपर सख्ती दिखाना शुरू करती है, आखिरकार मजबूर होकर दीपक अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है। लेकिन दीपक जब अपनी पूरी कहानी बताता है तो वाकई में इसे सुनने के बाद हर किसी के शरीर के रोंगटे खड़े कर जाता है। सोनाली के पिता सुनील अपने परिवार के साथ बेहद ही खुशहाल तरीके से जीवन व्यतीत करता है। सोनाली जो देखने में बेहद ही खूबसूरत। सोनाली जब मैट्रिक के एग्ज़ाम दे देती है, एक दिन अपनी दिल की बात अपने पिता से कही देती है। सोनाली अपने पिता से कहती है कि पापा, मैं पढ़ लिख करके अफसर बनना चाहती हूँ।
सोनाली जैसे इस तरह की बातें अपने पिता से कहती है, इसे सुनकर सुनील भी काफ़ी खुश होता है और अपनी बेटी को तसल्ली देते हुए कहता है कि तुझे जितना पढ़ना है तू दिल लगा कर पढ़, पैसों की थोड़ी भी चिंता फिक्र मत करना, जहाँ से भी हो सकेगा मैं पैसे लेकर आऊँगा, लेकिन मैं तुझे जहाँ तक तू पढ़ना चाहेगी पढ़ाऊँगा। सुनील जैसे इस तरह की बातें अपनी बेटी से कहता है, इसे सुनकर सोनाली को भी थोड़ी सी हिम्मत आ जाती है। सोनाली जब बारहवीं में एडमिशन लेती है, सुनील अपनी बेटी को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई कराने के लिए अपने घर पे ही एक लड़के के साथ होम ट्यूशन लगा देता है। जो सोनाली को ट्यूशन पढ़ाने के लिए आता है वो कोई और नहीं बल्कि दीपक ही है। दीपक जिसके एरिया में काफ़ी नाम है, कई लोगों के घर पे जाता है और होम ट्यूशन देता है। दीपक जब सुनील के घर पे जाता है सोनाली को पढ़ाने के लिए, पहली बार जब सोनाली को देखता है तो सोनाली की खूबसूरती देख पहली नज़र में उसे अपना दिल दे बैठता है। सोनाली को पढ़ाने के लिए तो जाता है, लेकिन दीपक को सोनाली को पढ़ाने में मन नहीं लगता है। अक्सर इधर उधर की बातें करता है और सोनाली को अपनी तरफ रिझाने की कोशिश करता है। हालांकि सोनाली भी इतनी नासमझ नहीं थी जो दीपक की बातों को नहीं समझ सकती थी। सोनाली जो दीपक की दिल की बातों को तो समझ रही थी, लेकिन अपने दिल की दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर रखी थी। आखिरकार जब समय गुजरना शुरू होता है, एक दिन दीपक अपनी दिल की बात सोनाली से कह ही देता है। दीपक जब अपने प्यार का इजहार सोनाली से करता है, सोनाली दीपक को साफ साफ इनकार कर देती है। कहती है कि तुम्हें शायद कोई गलतफहमी हो गया है, मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ, दरअसल मैं पढ़ना चाहती हूँ और पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहती हूँ। दीपक सोनाली को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है, अपने प्यार की लाख दुहाई देता है, लेकिन सोनाली उसकी एक बात नहीं सुनती है। आखिरकार जब कुछ दिन का समय गुजरता है, दीपक अपनी जब तमाम कोशिश कर लेता है, सोनाली जब उसकी बात नहीं मानती है, आखिरकार हर थक कर एक दिन दीपक सोनाली को पढ़ाने जाना बंद कर देता है। लेकिन दीपक जब सोनाली को पढ़ाने जाना बंद कर देता है, एक दिन सुनील दीपक से इस बारे में पूछताछ करता है। लेकिन सुनील जब दीपक से इस बारे में पूछताछ करता है तो दीपक सुनील से झूठ बोल देता है। कहता है कि दरअसल मेरे पास कुछ ज़्यादा समय नहीं है, इसीलिए मैं सोनाली को समय नहीं दे पा रहा हूँ। दीपक झूठ बोल करके इस बात को टाल देता है, लेकिन दीपक सोनाली को कभी भूल ही नहीं पाता है। अक्सर सोनाली के नंबर पे फ़ोन करता है और उसे अपने प्यार का इजहार करता है। सोनाली जब उसकी बात नहीं मानती है, बार बार फ़ोन कर सोनाली को परेशान करने लगता है। जैसे तैसे लगभग छः महीने का समय गुजर जाता है। सोनाली जब दीपक की बात नहीं मानती है, इधर सोनाली के घर का भी माली हालत काफ़ी ख़राब हो जाता है। जब सोनाली के घर का माली हालत काफ़ी ख़राब हो जाता है, दीपक इसके बावजूद भी सोनाली का पीछा नहीं छोड़ता है। दीपक सोनाली को पैसे देने की भी बात करता है, लेकिन इसके बावजूद भी सोनाली दीपक की बात नहीं मानती है। जब हार थक जाता है, दीपक को जब यकीन हो जाता है कि सोनाली उसकी किसी कीमत पर नहीं होने वाली है, उसी दिन दीपक सोच लेता है कि अगर सोनाली मेरी नहीं हो सकी तो इस दुनिया में किसी की नहीं हो पाएगी।
आखिरकार दीपक अब सोनाली को हमेशा के लिए इस दुनिया से ही हटाने का सोच लेता है और फिर सोनाली को इस दुनिया से हटाने के लिए दीपक एक सुपारी किलर से मुलाकात करता है, जिसका नाम है भरत कुमार, जो मझली डांट इलाके का रहने वाला है। दीपक भरत से जाकर के मुलाकात करता है और सोनाली को इस दुनिया से हटाने के लिए एक डील पक्की करता है। भरत भी इस काम को करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन इस काम को करने के लिए दीपक से डेढ़ लाख रुपए का डिमांड करता है। दीपक भरत को डेढ़ लाख रुपये देने के लिए तैयार हो जाता है और एडवांस के तौर पे भरत को पचास हज़ार रुपये भी दे देता है। भरत पचास हज़ार रुपये तो ले लेता है, उसके बाद से सोनाली को इस दुनिया से हटाने के लिए एक मौके का इंतज़ार करने लगता है। भरत मौके का तलाश तो करता है, लेकिन भरत को कभी मौका ही नहीं मिलता है और देखते ही देखते और छः महीने का समय गुजर जाता है। भरत अपना काम कर ही नहीं पाता है। इधर दीपक सोनाली को लेकर के इस कदर से परेशान हो जाता है कि अब वो सोनाली को देखना ही नहीं चाहता है। दरअसल दीपक अब चाहता है कि सोनाली जल्द से जल्द इस दुनिया को छोड़ के चली जाए, इसीलिए अब सोनाली को इस दुनिया से हटाने के लिए दीपक ही खुद एक षड्यंत्र बनाता है। दरअसल दीपक को पहले से ही मालूम था कि सोनाली की घर की माली हालत ठीक नहीं है और वो पैसों के लिए इधर उधर भटक रही है। दीपक इसी मौके का फ़ायदा उठाता है और इसी षड्यंत्र के तहत 21 मार्च 2023 को सुबह के करीब 10 बजे के आसपास दीपक सोनाली के नंबर पे फ़ोन करता है और कहता है कि एक मेरा जानने वाला है जो बैंक में काम करता है, अगर तुम चाहो तो मैं उससे तुम्हें लोन दिलवा सकता हूँ। दीपक जैसी इस तरह की बातें सोनाली से कहता है, सोनाली भी दीपक की बातों में आ जाती है। दीपक सोनाली से कहता है कि अगर तुम्हें लोन चाहिए तो तुम मुझसे मिलने के लिए आ जाओ। दीपक सोनाली से मिलने के लिए उसे बीरजामू में बुलाता है। दीपक जब सोनाली को मिलने के लिए बीरजामू में बुलाता है, सोनाली भी इधर उधर कुछ नहीं सोचती है और अपने माँ से ये कह कर के घर से निकलती है कि मैं दो घंटे में वापस आ जाऊंगी। और फिर सोनाली दीपक से मिलने के लिए बीरजामू में चली जाती है। लेकिन सोनाली जब बीरजामू में पहुंचती है तो देखती है कि सड़क किनारे दीपक एक फोर व्हीलर लेकर के खड़ा हुआ है। दरअसल दीपक अपने एक दोस्त रोहित के साथ में वहाँ पे गया था, लेकिन जैसे ही सोनाली गाड़ी के पास पहुंचती है, दीपक सोनाली को गाड़ी में अगले सीट पे बिठा लेता है। ड्राइवर के सीट पे रोहित बैठा होता है। दरअसल पिछले सीट पे भरत भी बैठा था और भरत के साथ उसके दो दोस्त संतोष मेहता और संजय मेहता भी बैठे हुए थे। जब पिछली सीट पे इन सबको सोनाली देखती है, सोनाली इन सब के बारे में दीपक से पूछताछ करती है तो दीपक कहता है कि तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सब के सब मेरे दोस्त हैं। सोनाली गाड़ी में बैठ जाती है और दीपक रोहित को गाड़ी रवाना करने के लिए कह देता है। रोहित वहाँ से काफ़ी तेज़ी में गाड़ी रवाना कर देता है, लेकिन रोहित गाड़ी को लेकर के शहर में नहीं जाता है, बल्कि उसे जंगल के तरफ मोड़ देता है।
जैसे ही गाड़ी जंगल के तरफ मुड़ता है, सोनाली इस बारे में दीपक से पूछताछ करती है। तो दीपक सोनाली से कहता है कि आज तुम्हारे पास आखिरी मौका है, मैं तुम्हें आखिरी बार पूछताछ कर रहा हूँ कि तुम मुझसे शादी करोगी या नहीं करोगी। दीपक जैसे इस तरह की सवाल सोनाली से करता है, सोनाली भी गुस्से में आ जाती है और दीपक को जवाब देते हुए कहती है कि मैं तुम्हें कई बार मना कर चुकी हूँ कि ना तो मैं तुमसे प्यार करती हूँ और ना ही मैं तुमसे कभी शादी करने वाली हूँ। सोनाली जैसे इस तरह की जवाब दीपक को देती है, दीपक इस कदर से गुस्से में आ जाता है कि गाड़ी में रखे हुए मोबाइल चार्जर का केबल उठाता है, सोनाली के गले में लगाकर तब तक उसे जोर से खींचता है जब तक सोनाली की सांसें नहीं रुक जाती है। सोनाली जैसे इस दुनिया को छोड़ के चली जाती है, उसके बाद से दीपक रोहित को उस गाड़ी को नीरू पहाड़ी खदान के तरफ चलने के लिए कह देता है। रोहित गाड़ी को लेकर नीरू पहाड़ी में चला जाता है। नीरू पहाड़ी में जब ये सब के सब पहुंचते हैं, पांचों अपनी गाड़ी से बाहर निकलते हैं। अपने षड्यंत्र के तहत दीपक पहले से ही अपनी गाड़ी में एक प्लास्टिक की बोरी लेकर के गया था। उस बोरी को बाहर निकालता है, उस बोरी में एक भारी पत्थर रखता है और उसी बोरी में सोनाली की डेड बॉडी को कैसे भी मोड़ करके रख देता है, उस बोरी का मुंह बांध देता है और उसके बाद से ये पांचों मिलकर सोनाली की डेड बॉडी को वहीं पहाड़ी से खदान के नीचे फेंक देते हैं। उसके बाद से ये सब के सब वापस अपने घर चले आते हैं। वाकई में दीपक जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है, पुलिस दीपक के ही तहरीर पर उसके दोस्त रोहित और सुपारी किलर भरत, भरत के दोस्त संतोष और संजय, इन सारे आरोपियों को पुलिस अपने कस्टडी में लेकर आती है। फिलहाल पुलिस ने इन तमाम आरोपियों को अपने कस्टडी में लेकर इन सब पे गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।